जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। तो चलिए आज आपका Bihar Police के लिए प्रैक्टिस सेट 16 चलेगा। तो जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए आए हैं जल्दी से इस चैनल से जुड़ जाएं और अभी से इस एग्जाम की तैयारी में लग जाएं, क्योंकि Bihar Police में आपकी बार बहुत ही बम्पर भर्ती निकल कर आने वाली है। तो चलिए आपका बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का आपका सबसे पहला प्रश्न है, मणिमेलई का लेखक कौन है? फटाफट से आंसर करेंगे। आपको लाइव चैट का ऑप्शन मिलता है और ध्यान दीजिएगा ये क्लास आपको हर रोज रात आठ बजे मिलते हैं। तो प्रत्येक स्टूडेंट को रात आठ बजे आना है और लाइव चैट में प्रत्येक स्टूडेंट को आंसर करते जाना है ताकि सभी स्टूडेंट का रिवीजन प्रॉपर हो सके। तो मणिमेलई के लेखक जो है वो कौन है? शीतलय सतनार है। याद रखना है, ऑप्शन बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा शीतलय सतनार। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? फटाफट से आंसर करेंगे, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? अच्छा प्रश्न है, चलिए आंसर करेंगे। तो इसका राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में ऑप्शन बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। कृष्णदेव राय जो है ये बाबर के समकालीन थे और याद रखना है बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा, याद रखना है बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया है। और कृष्णदेव राय की मृत्यु कब हुई? तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में। डेट को याद रखना है पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, किस मध्यकालीन शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? फटाफट से आंसर करेंगे, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। किस मध्यकालीन शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? तो ध्यान दीजिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा सी के साथ चला जाएगा, क्या हो जाएगा? शेरशाह ने। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और शेरशाह का मकबरा कहाँ है पूछा जाता है एग्जाम में, तो सासाराम में है शेरशाह का मकबरा, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्यों को मनोनयन की व्यवस्था खाली स्थान के संविधान से ली गई है। किस देश के संविधान से ली गई है राज्यसभा के सदस्यों के मनोनयन की व्यवस्था? आंसर करेंगे फटाफट से, सोच समझ कर आंसर करना है। तो ये जो ली गई है आयरलैंड देश के संविधान से। ऑप्शन बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए शिक्षक आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, ग्रीष्म अयनांत प्रतिवर्ष कब होता है? फटाफट से आंसर करेंगे, ग्रीष्म अयनांत प्रतिवर्ष कब होता है? याद रहे प्रत्येक स्टूडेंट को आंसर करने हैं। तो ग्रीष्म अयनांत प्रतिवर्ष कब होता है? तो ये 21 जून को होता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और 21 जून को ही विश्व योग दिवस मनाया जाता है, याद रखना है विश्व योग दिवस 21 जून। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा नृत्य केवल पुरुष कलाकारों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए, कौन सा नृत्य केवल पुरुष कलाकारों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? तो ये जो है कथकली। कथकली नृत्य जो है ये केवल पुरुष कलाकारों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है और ये नृत्य केरल का है, याद रखना है केरल का। और फ्रेंड्स जैसे ही Bihar Police का फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा, फिर Bihar Police के एग्जाम में 2010 से लेकर 2000।
20 तक के एग्जाम में जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं सबको कराए जाएंगे। हिस्ट्री का अलग होगा, ज्योग्राफी का अलग होगा, पॉलिटी का अलग होगा, साइंस का अलग होगा, सभी का अलग अलग वीडियो होगा। तो जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि ये सभी वीडियो आपसे कभी मिस ना हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कालिदास के किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण किया गया है? पूछा गया प्रश्न, आंसर करेंगे। कालिदास के किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण किया है? सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है ये चारों जो ग्रंथ है ये कालिदास के द्वारा लिखा गया है और इसमें पूछा गया है कि कालिदास के किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण किया गया है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला देगा किसके साथ? सी के साथ, मेघदूतम में। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, सार्वजनिक स्थानों एवं मनोरंजन स्थलों में प्रत्येक व्यक्ति का प्रवेश किस अनुच्छेद के तहत संरक्षित है? फटाफट से आंसर करेंगे। सारे प्रश्न सिलेक्टेड लिए गए हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको इस सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी लोग प्लीज दिल से एक बार सेशन को जरूर लाइक करेंगे। चलिए जितने भी लोग सेशन को वॉच कर रहे हैं सभी लोग दिल से एक बार लाइक करेंगे फटाफट से। वेट कर रहे हैं, लाइक करेंगे फटाफट से। तो इसका राइट आंसर जो है बच्चे बी को दे रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, अनुच्छेद 15 याद रखना है। और अनुच्छेद 17 जो है ये छुआछूत से संबंधित है, याद रखना है। नेक्स्ट है, जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती है। फटाफट से आंसर करेंगे, जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती है। और आपको ध्यान रखना है, अगर बात करें पादप कोशिका की तो याद रखना है पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाया जाता है। क्या पाया जाता है? पादप कोशिका में, यहाँ पे लिख रहे हैं पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है जो सेलुलोज की बनी होती है। और जंतु कोशिका में याद रखना है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, पूछा जाता है एग्जाम में। और जंतु कोशिका में कोई क्या नहीं पाया जाता है तो लवक, याद रखना है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती है लवक। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भवना किस राज्य का लोक नृत्य है? आंसर करेंगे, भवना जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है? ये आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया प्रश्न इंपॉर्टेंट है। भवना किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला देगा किसके साथ? सी के साथ, असम का लोक नृत्य है, याद रखने हैं। नेक्स्ट है, अकबर ने जजिया कर को कब समाप्त किया था? फटाफट से आंसर करेंगे, अकबर ने कब जजिया कर को समाप्त किया था? तो इसका राइट आंसर जो बच्चे ऑप्शन सी को दे रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में, याद रखना है। और तीर्थ कर को कब समाप्त किया गया था? तो पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। दोनों को याद रखना है, जजिया कर और तीर्थ कर को। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन लोकपाल का चयन करने वाली समिति का हिस्सा नहीं है? गृह मंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, भारत का प्रमुख न्यायाधीश, लोकसभा में विपक्ष का नेता। तो याद रखना है लोकपाल का चयन करने वाली समिति का हिस्सा लोकसभा अध्यक्ष है, भारत का मुख्य न्यायाधीश भी है, लोकसभा में विपक्ष का नेता भी है, लेकिन गृह मंत्री नहीं है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने राज्य में विधान परिषद की स्थापना का निर्णय लिया है? फटाफट से आंसर करेंगे, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, गुजरात या हरियाणा।
तो तेरह का राइट आंसर है, जो भी बच्चे ऑप्शन बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, पश्चिम बंगाल हो जाएगा। इसकी राजधानी कहाँ है? तो कोलकाता है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। और एक प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट है पूछा जाता है कि कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो हुगली नदी के किनारे कोलकाता बसा हुआ है, याद रखना है। और देखिए ये जो विधान परिषद है, विधान परिषद का गठन आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में दिया गया है, ये भी ध्यान में रखना है। आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में विधान परिषद का गठन है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को पुनः चुने जाने से संबंधित है? चलिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है तो चौदह का राइट आंसर है, जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, अनुच्छेद संतावन, ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म के प्रतीक स्तूप निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? चलिए आंसर करेंगे। बौद्ध धर्म के प्रतीक स्तूप जो है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो भगवान बुद्ध के मृत्यु से संबंधित है, याद रखना है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, ग्रीन लाइट्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? फटाफट से आंसर करेंगे। ग्रीन लाइट्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? चलिए तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, मैथ्यू मैकोनाघी के द्वारा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित महाद्वीपों में किसमें कोई स्थलरुद्ध देश नहीं है? यानी कि पूछा जा रहा है किस महाद्वीप में ऐसा एक भी देश नहीं है जो स्थलरुद्ध नहीं है। स्थलरुद्ध देश नहीं पूछा जा रहा है किस महाद्वीप में नहीं है। तो ऐसा दो महाद्वीप है, कौन कौन से बता देते हैं, एक ऑस्ट्रेलिया है और उत्तरी अमेरिका है। तो इसका राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा, उत्तरी अमेरिका, याद रखना है ऑस्ट्रेलिया भी है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता है? चलिए आंसर करेंगे। आपको चार ऑप्शन में बताना है कि कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता है, तो वह देश कौन सा है? तो इराक है, याद रखना है इराक है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब जाएगा। अजरबैजान सीमा बनाता है, ईरान भी बनाता है, कजाकिस्तान भी बनाता है, लेकिन ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इराक जो है नहीं बनाता है। और कैस्पियन सागर जो है ये विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, याद रखना है। नेक्स्ट है, करीबा बांध निर्मित है किस नदी पर है करीबा बांध? आपको आंसर करने हैं। तो करीबा बांध जो है ये जॉम्बेजी नदी पर है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर अवस्थित है। चलिए आंसर करेंगे, सोच समझ का आंसर करना है। भारत में tsunami warming centre warning centre कहाँ अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला देगा सी के साथ हैदराबाद में, याद रखना है हैदराबाद में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कान की कितनी हड्डियां होती है? सोच समझ का आंसर करना है। कान की कितनी हड्डियां होती है? तो कान की कुल छह हड्डियां होती है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, दुनिया भर में प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न आंसर करेंगे। चलिए, और अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज सभी लोग दिल से एक बार सेशन को जरूर लाइक करेंगे। तो दुनिया भर में प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अंडे देने वाला स्तनधारी जीव है? सोच समझ का आंसर करना है। निम्नलिखित में से कौन अंडे देने वाली स्तनधारी जीव है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी एंड सी हो जाएगा, यानी कि एकडीना और प्लेटिपस दोनों है। इसका राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सांगला घाटी स्थित है? आंसर करेंगे, सोच समझ का आंसर करना है। चलिए, तो याद रखना है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सांगला घाटी स्थित है, तो ये जो है हिमाचल प्रदेश में। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन युग्म सुमेलित नहीं है? Etna Italy, Fujiyama Japan, Popa Myanmar या क्राकाटोआ क्राकाटाओ मलेशिया। तो इसका जो सही जवाब है डी के साथ चला जाएगा। याद रखना है, एटना जो है ज्वालामुखी है इटली है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। फ्यूजियामा जापान ये भी सही है, पोपा म्यांमार ये भी सही है, लेकिन ऑप्शन डी में है क्राकाटाओ, ये मलेशिया में नहीं, ये इंडोनेशिया में है, याद रखना है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? आंसर करेंगे, ध्यान दीजिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय पूछा जा रहा है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लैडस्टोन थे। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी, याद रखना है। नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है? बहुत ही अच्छा प्रश्न, आंसर करेंगे। चलिए, किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है? इसका राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं लाइव चैट में, ऑप्शन सी हो जाएगा भाग नौ ख में। और नौ क में क्या दिया गया है? तो नौ क में नगर पालिका का वर्णन है, दोनों को याद रखना है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार पाया गया है, कहाँ पर पाया गया है? मोहनजोदाड़ो में, हड़प्पा में, लोथल में या कालीबंगा में? तो सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार पाया गया है मोहनजोदड़ो में। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? हुमायूं नामा हुमायूं, तुजू के बाबरी बाबर, तुजू के जहांगीरी जहांगीर या तारिक ए फिरोशाही जियाउद्दीन बर्नी। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? ए के साथ चला जाएगा। हुमायूं नामा हुमायूं नहीं है, इसका हुमायूं नामा है गुलबदन बेगम। क्या हो जाएगा? हुमायूं नामा का संबंध हो जाएगा गुलबदन बेगम। बाकी सारे ऑप्शन सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अकबर ने किस कविराय या कविराज की उपाधि दी थी? यानी कि किसे बोला जा रहा है, अकबर ने किसे कविराय कविराज की उपाधि दी थी? बीरबल, अबुल अबुल फजल, फैजी या अब्दुल रहीम खाने खाना। इसका राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, बीरबल को दिया था। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ? फटाफट से आंसर करेंगे, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ? चलिए, और फ्रेंड्स याद रखना है आपको एक भी दिन प्रैक्टिस सेट को छोड़ना नहीं है, हर रोज प्रैक्टिस सेट आपको लगाने हैं। तो अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ? इसका राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, 1955 ईस्वी में। और याद रखना है, अब अस्पृश्यता का जो अंत उन्मूलन है ये आर्टिकल सत्रह में दिया गया है, याद रखना है आर्टिकल सत्रह में इसके बारे में बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ इंडियन एसोसिएशन का विलय कब हुआ था? चलिए आंसर करेंगे। और बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में, लेकिन इंडियन एसोसिएशन का स्थापना कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में, याद रखना है। और दोनों का विलय कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा बी के साथ अठारह सौ छियासी ईस्वी में, याद रखना है। इसका बी सही हो जाएगा अठारह सौ छियासी ईस्वी में। चलिए शिक्षण आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? चलिए आंसर करेंगे, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? इसका सही जवाब हो जाएगा अरविंद घोष ने। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। याद रखिएगा, एक पुस्तक का नाम बताते हैं लाइफ डिवाइन। पूछा जाता है कि लाइफ डिवाइन पुस्तक किसके, इसके रचयिता कौन है? तो अरविंद घोष, याद रखना है, अरविंद घोष के द्वारा लिखा गया है लाइफ डिवाइन पुस्तक। नेक्स्ट है, सौरभ चौधरी का संबंध किस खेल से है? आंसर करेंगे, सौरभ चौधरी का संबंध किस खेल से है? तो सबसे पहले ध्यान रखना है, सौरभ चौधरी जो है ये यूपी के मेरठ में के रहने वाले हैं और ये शूटिंग खेल से संबंधित है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, देश में दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? चलिए आंसर करेंगे, आपको तीन आपातकाल याद रखना है, प्रथम, दूसरा और तीसरा। तो बात करें प्रथम राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब, तो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को प्रथम हो जाएगा। दूसरा कब हो जाएगा, तो दूसरा इसका राइट आंसर सी के साथ चल जाएगा, तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को दूसरा। देखिए ये आपका प्रथम है, ये आपका द्वितीय है। और बात करें थर्ड का, तो पच्चीस यहाँ पे लिख रहे हैं, ऑप्शन में नहीं है, पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर। तीनों को याद रखना है, प्रथम 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, दूसरा 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर और तीसरा 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर। सभी को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत में बैंकिंग विनियमन अधिनियम खाली स्थान में पारित किया गया था। किस वर्ष में पारित किया गया था भारत में बैंकिंग विनियमन अधिनियम? इसका सही जवाब जो ये बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, जापान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? सोच समझ का आंसर करना है। जापान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो ओसाका को। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में अनुवांशिकता की इकाई को क्या कहते हैं? यानी कि हमारे शरीर में अनुवांशिकता की इकाई क्या है? इसका सही जवाब जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, जीन को कहते हैं। सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, रोल्ड गोल्ड मिश्र धातु के अवयव घटक क्या है? आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आपको यहाँ से दो से तीन प्रश्न बताते हैं। सबसे पहले रोल्ड गोल्ड मिश्र धातु के अवयव घटक क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी यू प्लस ए एल, यानी कॉपर और एल्यूमिनियम हो जाएगा। और देखिए ऑप्शन बी में जो है कॉपर, जिंक और निकेल, इससे जर्मन सिल्वर बनता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, जर्मन सिल्वर। और देखिए ऑप्शन सी में कॉपर, जिंक और टिन, इससे क्या बनता है? गन मेटल। सभी को याद रखना है, इससे क्या बनता है? गन मेटल, याद रखना है। और C U plus Z N option D में जो है इससे पीतल बनता है। सभी पॉइंट्स को याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर किस नवाब ने स्थानांतरित किया था? कतई जहर प्रश्न आंसर करेंगे। बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर किस नवाब ने स्थानांतरित किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा मीर कासिम। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मीर कासिम ने। अगला प्रश्न है, आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में लिया गया है। इन चारों ऑप्शन में से बताना है, तीनों ऑप्शन में से क्या लिया गया है आयरलैंड के संविधान से? तो ध्यान दीजिएगा, आयरलैंड के संविधान से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत लिए गए हैं, ये बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति के निर्वाचन पद्धति ये भी लिए गए हैं और राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन ये भी लिए गए हैं। इसका राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा उपयुक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बीसीजी वैक्सीन का इस्तेमाल किसकी रोकथाम के लिए किया जाता है? अत्यंत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बीसीजी वैक्सीन का इस्तेमाल किसकी रोकथाम के लिए किया जाता है? तो याद रखना है क्षय रोग। इसका राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, क्षय रोग। जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं सही जवाब दे रहे हैं। I am no मसीहा के लेखक कौन है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई तुरंत दिया जाएगा। तो I am no मसीहा के लेखक सोनू सूद है, याद रखना है सोनू सूद है। नेक्स्ट है, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? फटाफट से आंसर करेंगे, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो याद रखना है ये महाराष्ट्र राज्य में है। इसकी राजधानी कहाँ है? तो मुंबई है। नेक्स्ट है, जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना, याद रखना है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल है 1985 से लेकर कहा कब तक? 1990, याद रखना है 1985 से 1990। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, विधान परिषद में कितने सदस्यों का निर्वाचन विधानसभा सदस्य द्वारा किया जाता है? फटाफट से आंसर करेंगे। क्या बोला जा रहा है कि विधान परिषद में कितने सदस्यों का निर्वाचन जो है विधानसभा सदस्य द्वारा किया जाता है? तो एक बटे तीन सदस्य, याद रखना है एक बटे तीन सदस्य। ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, मलेशिया में किंट घाटी किस लिए प्रसिद्ध है? पूछा गया प्रश्न आंसर करेंगे, मलेशिया में किंटा घाटी किस लिए प्रसिद्ध है? यहाँ पे किंट नहीं किंटा होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा नारियल उत्पादन के लिए। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, हॉप नेल्सन शब्द किस खेल से संबंधित है? चलिए आंसर करेंगे, हॉप नेल्सन शब्द जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना ये कुश्ती से संबंधित है। किससे? कुश्ती से संबंधित है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, सभी लोग दिल से एक बार लाइक करेंगे। अगर आपको ये सेशन अच्छा नहीं लग रहा है तो आप डिसलाइक करके जा सकते हैं। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश ने किसे शेख उल इस्लाम की उपाधि दी? फटाफट से आंसर करेंगे, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश ने किसे शेख उल इस्लाम की उपाधि दी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा बी के साथ, क्या जाएगा? शेख बहाउद्दीन जकारिया। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है, भारत के पूर्वी तट पर सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? फटाफट से आंसर करेंगे। आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, भारत के पूर्वी तट पर सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह विशाखापत्तनम है और यह सबसे गहरा बंदरगाह, याद रखना। अगर आपसे पूछे कि भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है तो विशाखापत्तनम है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज के सेशन में ये पचास इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रखा गया था। तो आज के लिए इतना ही। चलिए कल फिर रात आठ बजे मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ।